जैसे कि हम जानते हैं कि आप अपनी या अपने क्लाइंट की वेबसाइट किसी भी सर्विस या प्रोड़क के अगेंस्ट आप्टिमाइज कर सकते हैं जो आपने कीवर रिसर्च की हैं उनके अगेंस्ट आप उनको रैंक भी करवा सकते हैं लेकिन हमें ये भी देखना होगा कि हर वर्क हमारा क्लाइंट सिर्फ बाय करने के लिए रेडी नहीं रहता वो सरे लोग अभी decision making process में होते हैं जिनको कुछ चीज पहले देखनी होती है परक नहीं होती है understand करना होता है कि उनको चाहिए क्या उसके बाद वो decision लेते हैं अगर आपको याद हो कि हमने inbound marketing में understand किया था कि inbound marketing में अक्सर आप content पहले value create करते हैं उसके बाद sell करते हैं एक चीज़ बड़ी clear है जिसको अभी चाहिए उसको अभी बेचना है आपने लेकिन जिसको अभी नहीं चाहिए उसके साथ आप क्या करेंगे मतलब कि उसको आप किस तरह का content देंगे कि वो अभी में भी research कर रहा है अपनी product या service जो भी उसको चाहिए और वो आप बेच रहे हैं या आपका client बेच रहा है वो उस research process में आप उसको कैसे help कर सकते हैं हमने पहले discuss किया कि blogs एक अच्छा medium हैं लेकिन blogs के इलावा भी बहुत सारी चीज़ें आप यूज कर सकते हैं जिसके against आप अपनी SEO की ranking भी बेतर कर सकते हैं होता क्या है कि अगर एक customer ने for example mobile खरीदना है तो आप उसके आप मोबाइल की guide जो है वो भी उसको आप दे सकते हो अगर वो prices धून रहा है अगर वो comparison कर रहा है या वो उसको नहीं पता कि कौन सा mobile लेना है या कैसे लेना है या mobile में क्या अच्छा होता है क्या बुरा होता है इन सब चीज़ों को आप capitalize इस तरह से कर सकते हैं कि आप उसके against e-books create कर लें guides create कर लें या अपने और दूसरी तरह के calculator या different चीज़ें अपनी website पर create कर सकते हैं और ये एक different aspect होता है या एक और opportunity होती है आपको उन keywords पर rank करने के लिए जो otherwise आपकी product और services से directly related नहीं है so for example अगर मेरे customer एक mobile खरीदना चाह रहा है और हमने जैसे ABC mobile store की example हम लेके चल रहे हैं तो उस ABC mobile store में मैं क्या करूँ ऐसा कि मैं इसको जो decision process है उसमें help कर सकूँ एक चीज तो बड़ी clear है कि अगर उसको certain mobile चाहिए मेरे customer को या आपके client की customer को वो आएगा आके buy करेगा अपने product देखेगा product की description पड़ेगा आपसे buy कर लेगा लेकिन अगर उसको यह help चाहिए कि mobile buy कैसे करना है मतलब कि यह भी पता होना चाहिए कि कौन सा mobile अच्छा है कौन सा बुरा है यह सब चीजें understand करने के लिए आप e-books लिख सकते हैं यह हम अगर इस website की बात करें तो हम इस website के लिए customer को किस तरह की guide दे सकते हैं तो for example आप लिख सकते हैं कि guide to buying a budget mobile phone मतलब कि एक सस्ता mobile phone जो एक budget mobile phone कैसे लेना है आप उसको एक चोटी सी e-book लिख दें और e-book में कोई thesis नहीं लिखना आप e-book में 4-5 pages आप 10 tips लिख दें PDF बना कि उसको upload कर लें उसको कहें कि email दो अपना number दो और sign up कर लो अगर कोई search कर रहा है कि how to buy या best ways to buy a budget phone ये guide आपकी एक ना सिर्फ एसट बन गया बलकि आपकी SEO को भी बेतर करेगा अब ये keywords आप प्रॉडक्ट में नहीं डाल सकते उसकी reason ये है कि ये basically एक helping keywords के against rank करेगा So, अगे और किया topics हो सकते हैं for example, अपना mobile कैसे तेज़ चलाना है, अगसे लोगों को mobile maintenance का नहीं बता है अब क्यूंकि आपकी customer audience जो है, customer base वो mobile use करती है तो आप उनकी problems को understand करते हुए अगर उनका mobile साफ करना नहीं आता, अगर उनको साफ रखना नहीं आता, उनको speed up करना नहीं आता, ये छोड़ शोड़ी guides आप बना कर अपने website पर डाल सकते हैं और ये client आपको जब अच्छा लगेगा तो वो आपकी ये चीजें share करेगा आगे और जब वो share करेगा तो आप ultimately rank करेंगे इसके लावा हमने dentist की example लिए थी, dentist में for example अगर किसी को यही नहीं पता कि वो dental implants कैसे होते हैं तो एक doctor अपनी website पर ये article लिख ले या एक guide छोटी सी book लिख ले कि भाई आपको dental implants के लिए क्या क्या चाहिए हो सकता है या आप कैसे pain free dental implants ले सकते हैं उससे क्या होगा customer का trust भी build होगा लेकिन साथ ही आपकी website की भी ranking गूगल में बेतर होगी क्योंकि आप अपने customer को या अपनी audience को help कर रहे हैं decision making के अंदर so finally अक्सर आपने website पर देखा होगा कुछ लोग calculator डाल देते हैं calculator समराद let's suppose कि अगर आपने mobile की price buy करनी है तो आप mobile calculate करेंगे इसमें for example मैं अगर किस्तों पर लेता हूँ तो छे मीने की किस्तें कितनी बनेगी या अक्सर financial calculators होते हैं कि अगर आप insurance ले रहे हैं तो आपका 10 साल 20 साल में कितनी insurance बनेगी इस तरह different calculators जो हैं यह वी एक बड़ी अच्छी SEO की traffic की reason बन जाते हैं इन पर बहुताँ traffic इसलिए आती है क्योंकि आप उनकी problem solve करते हैं और ultimately वो आपको इसको link करते हैं और share करते हैं तो इस topic का मकसद शिर्फ यह था कि आपको यह बताया जाए कि सिर्फ product और services को ही optimize नहीं करना आप blogs भी optimize कर सकते हैं लेकिं blog से इलावा भी opportunities हैं कि आप अपनी चोट-चोटी guides लिखें दो पेजिस चार पेजिस इससे ज़्यादा ज़रूत नहीं है एक page की भी guide बन सकती है उसको लिखें अपनी website पे डालें और उन pages को उन keywords के गैंस ट्रैंक करें